नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्थ महराष्टर स्टिट बोर्ड, माथेमाटिक्स, चप्टर नमबर 15, प्रैक्टिस इट 15.6, क्वेशन नमबर 2 तक क्वेशन्स हो चुके हैं, अभी हमें क्वेशन नमबर 3 स्वाल करना है, तो वीडियो शुरू करने से पहले, आप सभी को रि वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाएं, और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें, अब देखें, क्वेशन नमबर 3 में क्या दिया गया है, डायमेटर आप ते सर्कुलर गारडन इस 42 मिटर, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक गारडन की डागराम ड्रा करेंगे, सर्क तो रेडियस होगी उसकी लेंथ इससे हाफ होगी, 21 मिटर, तो यह होगी 21 मिटर, रेडियस सर्कुलर गारडन की, देर इस अ 3.5 मिटर वाइड रोड अराउंड गारडन, गारडन के बाजु में, मतलब गारडन के बाहर, जो सर्कुलर यहाँ पर एक रोड है, तो रोड की जो वीड़त है, वीड़त है, वो है 3.5, अब यहाँ पर दो सर्कल बन गए, तो दो सर्कल जो है, आउटर सर्कल एक बन गया, और एक स्मालर सर्कल बन गया, जो की इनर सर्कल है, हमें फाइंड करना है, Find the area of the road, रोड का एरिया फाइंड करने के लिए आप क्या होगा देखिए जो बाहर का सर्कल है उसका एरिया उसमें सब का एरिया आता है सर्कल का भी और रोड का भी जो इनर सर्कल है उसमें से अगर हम इनर सर्कल का एरिया माइनिस करेंगे तो रोड का जो एरिया है वो रह जाएगा तो जो स्मालर सर्कल की रेडियस है वो हमें स्माल area of road मिल जाएगा तोब यहाँ पर area of road area of road is equal to लिखेंगे area of larger circle या फिर outer circle larger circle यहाँ पहें लिखेंगे हम outer circle minus area of inner circle inner circle का area अब दिखें pi into capital R square pi R square circle का area का formula है तो radius capital R greater circle के होगी minus pi into smaller circle radius smaller होगी तो पाई की वाल्यू पाई हमें यहाँ पे इन दुनों से कॉमन लेना है तो पाई कॉमन लेंगे यहाँ पे तो capital R square minus small r square तो capital R की जो वाल्यू है वो देखे 21 plus 3.5 तो 24.5 तो 24.5 cm जो radius होगी वो होगी देखे पाई कॉमने लिखना है 22 by 7 और 24.5 capital R की वाल्यू minus small r मतलब जो smaller circle है उसकी radius 21 cm तो हमें यहाँ पे दोनों का square लेना है capital R square minus small r square तो 22 by 7 into a square minus b square का एक formula है a square minus b square का वो है a plus b into a minus b तो यहाँ पे a की वाल्यू 24.5 और b की वाल्यू 21 तो a square minus b square मतलब a plus b into a minus b तो 24.5 plus 21 into 24.5 minus 21 तो 22 by 7 into अब हम इन दोनों के addition करेंगे यहाँ पे तो होगा 21 यहाँ पे add तो 45.5 multiplied by subtraction होगा तो 21 यहाँ से subtract होगा 0.0 तो 0.53 3.5 फिर 7 से divide करिए 3.5 को तो 3.5 को 3 से divide 3 को ने divide होगा तो 0.7 होगा तो 22 into 40.5 45.5 into 0.7 इन सभी का हमें multiplication करना है तो multiplication करने के बाद जो भी answer आएगा वो है आप multiply करके check करिए मैं यहाँ पे directly answer लिख लेता हूँ आपको वो सभी का multiplication पर असाने से आही जाएगा 500.5 meter square इतना area उस road का होगा जो garden के बाहर है Question No.4 दीखे Find the area of the circle if its circumference is 88 cm Circle का area find करिए जिस circle का circumference 88 cm है तो पहले हमें यहाँ पे circumference की value दीगी है तो circumference का formula यूज करके radius की value find करना है तो हम यहाँ पे circumference of circumference of circle is equal to 2 pi r यह formula लिखेंगे तो circumference का formula है 88 is equal to 2 into pi के value 22 by 7 into radius r तो r के value find करने है तो r is equal to 88 into 7 2 into 22 denominator में तो radius r is equal to 222 यहाँ पे denominator में आएगा 7 numerator में तो 22 अंजा 22 22 फोर्जा 88 2 अंजा 22 22 फोर्जा 4 2 into 7 14 cm में यहाँ पे circumference है तो radius भी cm में ही होगी तो radius की value 14 cm अब हमें find करना है area of circle radius हमें दी गई है तो area of circle का जो formula है वो है pi into r square pi के value 22 by 7 into radius का square radius यहाँ पे है 14 तो 14 into 14 तो 7 बंजा 7 7 to the 14 22 को 2 से multiply करेए तो यहाँ पे होगा 44 multiplied by 14 14 फोर्जा 56 carry 5 14 फोर्जा 56 plus 5 61 61 616 square cm इतना area होगा उस circle का जिस circle का circumference 88 cm का है तो दोनों questions हम और एक बार फोर्ट असर रिवाइस कर लेंगे देखे question number 3 क्या था diameter of the circular garden circular garden की diameter हमें दी गई थी diameter से हमने radius find कर ली 42 to 21 और उसके बाजू में 3.5 मिटर का एक रोड 3.5 मिटर वीड़ का एक रोड बनाए गया है तो हमें रोड का area find करना है तो हमने यहाँ पे diagram डॉक कर ली और उससे जो larger circle बना बाहर का outer उसकी radius capital R ले ली और जो smaller circle है उसकी radius हमने smaller ले ली जो बाहर का circle है उसकी radius 21 प्लस 3.5 मतलब 24.5 होगी और जो smaller है उसकी radius 21 मिटर होगी तो area of road is equal to area of outer circle minus area of inner circle तो हमने यहाँ पे लिखा pair square minus pair square capital R बाहर का smaller अंदर का circle तो पाइ के वैले 22 by 7 इन दोनों की value हमने लिखी फिर यहाँ पे a square minus b square का हमने formula यूज कर लिया a plus b into a minus b फिर यहाँ पे cancellation होआ और multiply करके हमें answer मिल गया अब second question में था point the area of the circle the circle will be at circumference is 88 cm circumference of circle 2 pi r circumference 2 pi r formula है तो circumference के हमने value लेली और यहाँ पे denominator के number denominator में denominator का numerator में cancelation करके आमने radius की value प्रइड कर लिए 14 cm क्योंकि एरिया ओप सरकल हमें यहां पर पाइंट करना है तो उसके लिए यहां पर रेडियस पहले फाइंट कर लिए फिर पायर स्क्वेर आरके वाले सबस्ट्टिटूट क्यलकुलेशन एरिया ओप सरकल हमने फाइंट कर लिया तो इस वीडियो में भी है दोस्तों और इसे के साथ इसे के साथ एरिया जो चाप्टर है वह समात हो चुका है और दो ही चाप्टर बकी हैं और और एक चाप्टर ता स्टाडिस्टिक्स जो कि हमने नहीं लिया है वह बहुत इजी है दोस्तों इसलिए मैंने वह वीडियो नहीं बनाया है अगर आप चाहते हो सुमेए और यहां कि कि मुझे कमेंट आख आये है कि Latinos आप benefited स्टाइस्टिक्स के तो फो वीडियो भी लेइन कि मुझे आपटा स्कूल भी होने देऊ उसके बाद आप मूझे बताईए कि स्टोटिस च्रेण है वह लिना है या नहीं किन lending बहुत आसन है स्कूल में भी हो जाएगा पढ़ाया जाए या नहीं हो जाए तो भी आपको आसने से वो समझ में आही जाएगा अगर स्कूल में चप्टर हो जाए और समझ में नहीं आए तो आप मुझे बता दें फिर वो भी चप्टर हम कवर करेंगे तो इस वीडियो में इ